नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि muciflo tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, muciflo tablet को कैसे लेना चाहिए और muciflo tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि muciflo tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। म्यूसीफ्लो एक ब्रांड नेम है। muciflo tablet के अंदर दो दवाओं का कॉम्बिनेशन होता है। muciflo tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन एसिब्रोफाइलिन 100 mg और एसिटाइलसिस्टिन 600 mg होता है। एसिब्रोफाइलिन अस्थमा और ब्रोंकाइटिस के वजह से होने वाले लक्षणों को ठीक करती है और एसिटाइलसिस्टिन फेफड़ों में जमा बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करती है। muciflo tablet का उपयोग अस्थमा होने पर, ब्रोंकाइटिस होने पर, फेफड़ों में जमा बलगम को बाहर निकालने के लिए और क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर होने पर किया जाता है। क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर को सीओपीडी भी कहते हैं। अस्थमा और सीओपीडी होने पर व्यक्ति को सांस लेने में परेशानी होना, सांस फूलना, सांस लेते समय सीटी जैसी आवाज आना, छाती में जकड़न और खांसी होना आदि लक्षण अस्थमा और सीओपीडी होने पर हो सकते हैं। muciflo tablet वायुमार्ग की मांसपेशियों को रिलैक्स करके और फेफड़ों के सांस लेने के रास्ते को चौड़ा करती है। muciflo tablet को लेने के बाद फेफड़ों के वायुमार्ग चौड़े हो जाते हैं, जिसकी वजह से अस्थमा और सीओपीडी से पीड़ित व्यक्तियों को सांस लेने में आसानी हो जाती है। muciflo tablet अस्थमा और सीओपीडी होने पर सांस फूलना और सांस लेने में परेशानी होना आदि लक्षणों को ठीक करती है और इन लक्षणों को रोकने में भी मदद करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में muciflo tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में muciflo tablet की वजह से कुछ सामान्य साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट में दर्द, पेट में बेचैनी, उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिर चकराना, घबराहट होना, सीने में जलन होना, भूख कम लगना, त्वचा पर खुजली होना, त्वचा पर रैशेस होना, शरीर में थकान होना, सिरदर्द होना और दस्त होना आदि side effects muciflo tablet की वजह से हो सकते हैं। कुछ व्यक्तियों में muciflo tablet की वजह से कब्ज की समस्या भी हो सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि muciflo tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। muciflo tablet को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 14 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर muciflo tablet को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। muciflo tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको muciflo tablet को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि muciflo tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को muciflo tablet को देना रिकमेंडेड नहीं है। अस्थमा और सीओपीडी को अच्छी तरह से नियंत्रण में रखने के लिए आपको धूम्रपान नहीं करना चाहिए और धूल, पोल्यूशन, खराब मौसम और फैक्ट्री से निकलने वाले धुएं व वाहनों से निकलने वाले धुएं के संपर्क में आने से बचना चाहिए। इसके अलावा ज़्यादा ठंडे पानी का सेवन करने से बचना चाहिए। ब्लड प्रेशर कम होने पर, दिल का दौरा पड़ने पर, दिल की धड़कन अनियमित होने पर, लिवर और किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर muciflo tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना muciflo tablet को नहीं लेना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति को एम्ब्रोक्सोल, थियोफाइलिन, muciflo tablet या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो ऐसे व्यक्तियों को muciflo tablet का सेवन नहीं करना चाहिए और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए muciflo tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को muciflo tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका muciflo tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।